Welcome to the Ashima show. 11 अगस्त 2020 को सुप्रीम कोर्ट ने 121 पन्नों का एक बहुत ही रिमार्केबल फैसला सुनाया, जिसमें ये साफ कर दिया कि प्रॉपर्टी इनहेरिटेंस यानी कि पुश्तैनी संपत्ति के वारिस में जितना हक बेटों का है उतना ही हक बेटी का भी है। ये ऐसा जजमेंट है जिसका करोड़ों हिंदू परिवारों पर गहरा असर पड़ेगा। For daughters it's a landmark judgement. Judgement का सबसे इंपॉर्टेंट डायलॉग जो जस्टिस अरुण मिश्रा की बेंच ने जजमेंट में कहा वो ये था कि daughters remain loving daughters throughout their life, यानी कि बेटियां पूरी जिंदगी भर प्यारी हैं, शादी से पहले भी और शादी के बाद भी। 11 अगस्त को आई जजमेंट की कानूनी भाषा को बहुत ही सिंपल लैंग्वेज में बताऊंगी, क्योंकि लीगल लैंग्वेज में कुछ फैसले ऐसे आते हैं जो आम तौर पर समझने थोड़े से मुश्किल हो जाते हैं। आज की वीडियो में बताऊंगी कि क्या कोई नया कानून आया है जिससे बेटियों को संपत्ति में अधिकार मिलने जा रहा है, हिंदू सक्सेशन एक्ट क्या है, बेटियों को संपत्ति में बेटों के बराबर का अधिकार तो हिंदू सक्सेशन एक्ट 2005 की अमेंडमेंट में ही मिल गया था, तो 11 अगस्त का जजमेंट कैसे हिस्टोरिक है। आज की वीडियो में आपको ऐसी इंटरेस्टिंग एंड इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन मिलेगी कि वीडियो के एंड में बोलोगे अच्छा ऐसा भी होता है। तो बने रहे मेरे साथ वीडियो के एंड तक। तो सबसे पहले बताती हूँ हिंदू सक्सेशन एक्ट 1956 के बारे में। तो हिंदुओं के प्रॉपर्टी ट्रांसफर के ऊपर ये एक लॉ है जिसको बोलते हैं हिंदू सक्सेशन एक्ट, जो बना था 1956 में। तो ये लॉ HUF यानी कि हिंदू अनडिवाइडेड फैमिलीज, जिसे हम लोकल लैंग्वेज में जॉइंट हिंदू फैमिलीज भी बोलते हैं, उनकी प्रॉपर्टी इनहेरिटेंस और सक्सेशन, मतलब कि वारिस कौन होगा, प्रॉपर्टी अगले आने वाली जनरेशन में किसको मिलेगी और किसका प्रॉपर्टी पर कितना राइट होगा, ये सब चीजें डिसाइड करता है। और ये एक्ट एप्लीकेबल है हिंदूज, बुद्धिस्ट, जैन्स और सिख्स पर। आपकी जानकारी के लिए बताऊं तो इस एक्ट के अकॉर्डिंग प्रॉपर्टी दो तरह की होती है। पहली होती है एंसेस्ट्रल प्रॉपर्टी यानी कि पैतृक संपत्ति जो परिवार को मिलती चली आती है पीढ़ी दर पीढ़ी, और दूसरी होती है सेल्फ एक्वायर्ड प्रॉपर्टी यानी जो खुद के बलबूते पर कमाई गई हो। इसके बाद अब दो और इंपॉर्टेंट टर्म्स हैं, मेंबर्स और को पार्टनर्स, जिसका डिफरेंस जानना भी जरूरी है ताकि आगे की वीडियो समझ आ सके। मेंबर्स होते हैं फैमिली के सभी जन, जिसमें wife, daughter in law, son in law etcetera etcetera सभी लोग आते हैं। और को पार्टनर्स होते हैं सिर्फ वो लोग जिनका एंसेस्ट्रल प्रॉपर्टी पे लीगली राइट होता है, वो उस पीस ऑफ लैंड को क्लेम कर सकते हैं कोर्ट में जाकर। तो क्या सभी फैमिली मेंबर्स को पार्टनर्स भी होते हैं? 2005 से पहले तक हिंदू सक्सेशन एक्ट ये कहता था कि को पार्टनर्स यानी कि पुश्तैनी संपत्ति का वारिस एक फादर की अगली 3 जनरेशंस में से उनके सन, उनके ग्रैंडसन और उनके ग्रेट ग्रैंडसन बन सकते हैं। हाँ जी, साल 2005 से पहले तक डॉटर्स, विडोज या वाइफ्स का एंसेस्ट्रल प्रॉपर्टी में उनको कानूनी अधिकार नहीं होता था, which was clearly a gender discrimination. और यही थी इस हिंदू सक्सेशन एक्ट की सबसे बड़ी लिमिटेशन और क्रिटिसिज्म भी यही था कि why only males can be coparceners. और इसी कानून की वजह से इंडिपेंडेंस के अर्ली ईयर्स में बेटों को ज्यादा प्रायोरिटी दी जाती थी। अब हो सकता है आप सोचें कि अगर पिता चाहे तो अपनी विल में कुछ या सारी प्रॉपर्टी अपनी पत्नी, बहू या बेटी को नाम करके भी तो उनकी जायदाद में हिस्सेदार बना सकता है। तो उसके लिए एक चीज आपको बताती हूँ कि फादर अपनी विल यानी कि वो अपनी प्रॉपर्टी को कैसे डिस्ट्रीब्यूट करना चाहते हैं, ये वो सिर्फ और सिर्फ अपनी एक्वायर्ड प्रॉपर्टी के लिए कर सकता है जो उसने खुद से खरीदी हो, एंसेस्ट्रल प्रॉपर्टी को नहीं। एंसेस्ट्रल प्रॉपर्टी अलग होती है और उसका डिवीजन will के हिसाब से नहीं, सिर्फ हिंदू सक्सेशन एक्ट के हिसाब से होता था और वो बस अगली 3 पीढ़ियों में मेल्स को ही मिल सकती थी। डॉटर्स के खिलाफ इसी जेंडर डिस्क्रिमिनेशन को खत्म करने के लिए लाया गया था हिंदू सक्सेशन एक्ट 2005 अमेंडमेंट, जिसके तहत 9 सितंबर 2005 के बाद से एंसेस्ट्रल प्रॉपर्टी पर बेटे और बेटियों का अधिकार बराबर हो गया था। तो अब 2005 के अमेंडमेंट में डॉटर्स को भी को पार्सनर्स कहा गया और ये भी कहा गया कि डॉटर्स का जो ये को पार्सनर्स का राइट है ये बर्थ से उनके पास है और सन्स की तरह डॉटर्स की भी प्रॉपर्टी में इक्वली लायबिलिटी होगी। लेकिन 2005 में हुई इस अमेंडमेंट्स पर काफी कंट्रोवर्सीज हुई क्योंकि उसमें ये क्लियर नहीं था कि उन डॉटर्स का क्या जो 2005 से पहले पैदा हुई थी, क्या उनको राइट मिलेगा या उस केस में क्या होगा जब फादर की डेथ या फिर प्रॉपर्टी का डिवीजन 2005 से पहले हो गया हो, यानी कि बैक डेट में जो इवेंट्स हो चुके हैं उनका क्या होगा। बेनिफिट्स लेने के लिए क्या 2005 में फादर का अलाइव होना जरूरी है? ऐसे में फिर सालों अलग अलग केसेस में अलग अलग जजमेंट दी जा रही थी, किसी डिसीजन में यूनिफॉर्मिटी नहीं थी। किसी केस में कहते हैं कि 2005 में जजमेंट आया उस टाइम को पार्सनर यानी फादर का लिविंग होना जरूरी है, अगर फादर लिविंग है तभी उनकी बेटियों को ये अधिकार मिलेगा। 2018 के केस में इससे उलट जजमेंट दी गई कि even if father dies before 2005 then also property passes on to the daughter. तो एक कंफ्लिक्टिंग जजमेंट होने की वजह से बहुत बड़ी कंफ्यूजन बन गई थी। तो जो जजमेंट सुप्रीम कोर्ट ने 11 अगस्त 2020 को डिलीवर की है उसमें सुप्रीम कोर्ट ने इस कंफ्यूजन को सॉल्व कर दिया है। ये केस था विनीता शर्मा वर्सेस राकेश शर्मा। इस केस में 3 जजेस की बेंच बिठाई गई और इस पर सुप्रीम कोर्ट ने बहुत ही साफ साफ शब्दों में ये बोला है कि एंसेस्ट्रल प्रॉपर्टी पर वुमेन का जो राइट है वो जैसे बेटों का बाय बर्थ यानी जन्म से मिला हुआ है वैसे ही बेटियों के लिए भी है, फादर अलाइव है या नहीं उससे उनका बर्थ राइट अफेक्ट नहीं होता है। 2005 से पहले जो डॉटर्स बॉर्न हुई थी उनको भी बराबर का राइट मिलेगा। साथ ही सुप्रीम कोर्ट ने सभी स्टेट हाई कोर्ट से ये भी कहा है कि किसी भी कोर्ट में डॉटर्स के प्रॉपर्टी राइट से जुड़े पेंडिंग केसेस की सुनवाई 6 महीने के अंदर पूरी कर ली जाए, जिससे कि जस्टिस देने में देरी बिल्कुल ना हो। हमारे समाज में ये तो हमेशा से चलता ही आ रहा है कि अगर किसी फैमिली का बिजनेस एम्पायर है तो जनरली क्या होता है कि बेटे ही बिजनेस को सक्सीड करते हैं, मतलब आगे चलाते हैं, और मोस्टली डॉटर्स आफ्टर मैरिज दूसरे घर में चली जाती है, यानी कि जो बिजनेस है वो मेल ट्री में ही आगे बढ़ता जाता है। तो अब इस कानून पे क्लियरिटी पाने के बाद कितनी और औरतें अपने पिता की पुश्तैनी जायदाद पर अपना हक मांगेगी और क्या उनको इजीली मिल जाएगा, ये तो आने वाला टाइम ही बताएगा। बहुत सारे लोगों का ये भी सवाल है कि ये नया लॉ सिर्फ कुछ धर्म के लोगों पर ही क्यों लागू है। देश के सभी परिवारों पर ये नियम लागू होना चाहिए ताकि देश में यूनिफॉर्म सिविल कोड लागू हो सके। आपकी क्या राय है नीचे कमेंट करके जरूर बताएं, और जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ भी शेयर करें। तो चलो मिलते हैं अगली वीडियो में। Take care.